हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल cookwithanisha में। मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट ANISHA। आज मैं आपके लिए holi special बहुत ही टेस्टी और यूनिक रेसिपी लेके आई हूँ मिठाई की, जो कि ऊपर से जितनी क्रिस्पी है अंदर से उतनी ही रस भरी जूसी बन के रेडी हुई है और घर के ही सामानों से ये रेडी हुई है। तो बिना वीडियो को स्किप किए पूरा देखें। मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो यहाँ पे कढ़ाई ले लिया है मैंने और इसमें मैं ले लूँगी वन एंड हाफ कप पानी। तो यहाँ पे मैं वन एंड हाफ कप पानी ले रही हूँ। जो रेशियो मैं आपको बता रही हूँ वो परफेक्ट रेसिपी का है, तो वीडियो को कहीं से भी आप स्किप बिल्कुल ना करें। तो इसमें मैं डाल रही हूँ वन एंड हाफ टेबल स्पून चीनी और अभी हमें इस चीनी में और डाल देना है दो टेबल स्पून ऑयल। तो यहाँ पे आप घी भी डाल सकते हैं, एक टेबल स्पून आप घी डाल दें। यहाँ पे मैंने रिफाइंड ऑयल डाला है, आधी छोटी चम्मच इसमें मैंने डाल दिया है वनीला एसेंस। आप इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन वनीला से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो आप वनीला एसेंस अगर आपके पास अवेलेबल हो तो आप डालें। और इसको अच्छी तरह से जब चीनी देखिए घुल चुका है ना, अब इसमें मैं डाल दूंगी एक कप मैदा। एक कप मैदा के लिए डेढ़ कप पानी परफेक्ट होता है, चाहे आप जो भी मेजरमेंट के लिए घर का कोई कटोरी सेट कर लें। और इसमें मैंने डाल दिया है एक टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर डालने से जो है इसमें एक क्रिस्प, क्रिस्पीनेस आता है बहुत ही अच्छा सा। और इसको लो फ्लेम पे हमें अच्छे से पका लेना है। तो ये देखिए इस तरह से आपको लगातार चलाते हुए इस तरह से दबा दबा के आप चलाइए, जिससे कि इसमें कोई भी गुठली गांठें ना रहे। तो ये देखिए इस तरह से हमें इसको चलाते जाना है। धीरे धीरे ये खुद ही जो है लम्स फ्री होता जाता है। आप जैसे जैसे दबाएंगे ना वो एकदम से लम्स फ्री होता जाएगा। और ये देखिए अब जो है ये कढ़ाई को छोड़ने लगा है, तो इसका मतलब है कि हमारा जो डो है वो परफेक्टली पक चुका है। यही इसका जो है इंडिकेशन होता है कि ये कढ़ाई को छोड़ने लगे। और ये देखिए ये सिमट के एक जगह तैयार हो रहा है। तो अब गैस को ऑफ कर देंगे और इसको हम निकाल के छोड़ देंगे जब तक के लिए ये हल्का सा ठंडा होता है, तब तक हम बना लेते हैं इसके लिए चाशनी। तो यहाँ मैंने ले लिया है एक कप चीनी और इसमें मैं डाल दूँगी थ्री फोर्थ कप पानी, यानी कि एक कप से थोड़ा सा कम और हाफ कप से थोड़ा सा ज़्यादा। और अब हम इसको लो फ्लेम पे चीनी घुलने तक पका लेंगे। तो यहाँ पे जब तक हमारा चीनी घुल रहा है तब तक हमारा जो डो है वो भी थोड़ा सा ठंडा उसे हमें करना है, पूरी तरह से ठंडा बिल्कुल ना करें, इतना ठंडा करना है जितना कि आप उसको छू सकें।
यानी कि फिफ्टी परसेंट तक हमें ठंडा कर लेना है। तो ये देखिए हमारा डो जो है वो जो है हाँ ठंडा हो चुका है आधा, जिससे कि हम इसको छू सकें इतना। तो चलिए अब हम फिर चाशनी चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे जो है हमारा चाशनी भी अच्छी तरह से चीनी घुल चुका है। बस दो मिनट और इसे पका लेना है। तो चाशनी को हमें तार की चाशनी नहीं बनानी है, बस जैसा चिपचिपा सा शहद होता है ना उसी तरह से बना लेना है, जैसे हम गुलाब जामुन के लिए बनाते हैं। तो ये देखिए हमारा चाशनी जो है वो परफेक्ट पक के तैयार हो चुका है। तो अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और चाशनी को ढक के आप रख दें ताकि ये जल्दी से ठंडा ना हो। तो चलिए अब हमारी चाशनी भी रेडी हो चुकी है। तो अब हम देख लेते हैं हमारे डो को। तो अब आप क्या करें, हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा लें या जिस थाली में आपने निकाला है ना उसमें भी आप थोड़ा सा पहले उसको ग्रीस कर लें ऑयल से, क्योंकि मैदा है तो वो चिपकेगा ही। तो मैंने शुरू में इसमें ऑयल नहीं लगाया था, तो आप देख सकते हैं कि ये कितना चिपक रहा है, इसलिए मैंने आपको ये बताना ज़रूरी समझा ताकि आपका जो डो है वो चिपके नहीं। अब इसमें मैंने लगा दिया है हल्का सा ऑयल, तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। और इसको हमें एकदम स्मूथ बना लेना है, एकदम जो सॉफ्ट डो होता है ना वो रेडी कर लेना है हमें। और आप देख सकते हैं कि एकदम लचीला और एकदम स्मूथ लग रहा होगा, आपको देखने से ही पता लग रहा होगा कि बहुत ही सॉफ्ट ये डो जो है रेडी हो रहा है। तो इस तरह से हमें अच्छी तरह से इसको मसलते हुए इसका सॉफ्ट बना लेना है। जितना अच्छे से आप इसको मसलेंगे उतना ही अच्छा आपका मिठाई बनके रेडी होगा, ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम जालीदार बनके रेडी होगा। तो ये देखिए हमारा डो रेडी हो चुका है और आप देख सकते हैं इसमें एक अलग सी साइन आ चुकी है और बहुत ही सॉफ्ट डो ये लग के रेडी हुआ है। तो चलिए अब इसको हम रखते हैं साइड में और अब हम कर लेते हैं आगे का प्रोसेस। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है ग्लास और ग्लास में इस तरह से मैंने दूध का पॉलीथीन जो है उसको लगा दिया है। आप दूध के पॉलीथीन की जगह पे नमक के थैली को धो के ले सकते हैं या फिर पाइपिंग बैग भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे इसको मैंने पहले जो है कट कर दिया है यहाँ से थोड़ा सा। अगर बाद में लगेगा कि कट कम है तो फिर से हम जो है इसमें कट ज़्यादा कर देंगे। तो अब इसमें एक छोटा सा पार्ट ले लेंगे हम डो का और इस तरह से इसमें डाल देना है। और यहाँ देखिए इसमें मुझे लग रहा था कि ये थोड़ा सा छोटा है तो इसको थोड़ा सा बड़ा कर लें। आप चाहें तो इसके जगह पे नोजल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो नोजल से क्या होता है, बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाता है इसको निकालना, इसलिए मैं आपको हल्का वाला दिखा रही हूँ। और ये देखिए इस तरह से हमें दबाते हुए निकालते जाना और कैंची से या चाकू से आप इस तरह से इसको कट करते जाइए। कितना आसान है ना ये बनाना, बहुत ही जल्दी आसानी से ये मिठाई बन के रेडी हो जाती है। ना ही इसमें ज़्यादा खर्चा है, ना ही ज़्यादा तामझाम है, बहुत ही आसानी से ये बन के रेडी हो जाता है। ये तो बच्चे का खेल है, ये देखिए बच्चे भी इस तरह से करके और इसको कट कर देंगे। ये देखिए मेरी बेटी अभी बना रही है, वो भी इस तरह से कर लेती है। बहुत ही आसानी से ये बन के रेडी हो जाता है, बच्चों को बहुत मज़ा आता है इस तरह से करने में। तो यहाँ पे ये देखिए रेडी हो चुका है हमारा इतना सारा बन के, जितना भी हमारे पास डो था उसका मैंने यहाँ रेडी कर लिया है। तो आप परफेक्ट रेशियो का ध्यान रखिएगा, अगर आप मैदा की क्वांटिटी बढ़ा रहे हैं तो उसी तरह से हर चीज़ बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे अब मैंने ले लिया है ऑयल और ऑयल को हम मीडियम हॉट होने देंगे। यहाँ भी फ्रेंड्स बहुत अच्छा टिप्स है ये, अगर आपने ऑयल को ज़्यादा गर्म कर दिया तो फिर आपकी मिठाई जो है बिखर जाएगी, और कम गर्म करेंगे तो इसमें कॉर्नफ्लोर है वो सारा ऑयल सोख लेगा। इसलिए जो है मीडियम हॉट ऑयल में ही हमें इसको सेकना है, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। तो ये देखिए ऑयल हमारा परफेक्ट है। तो अब थोड़ा हटा हटा के इसको हमें डालना है, क्योंकि इसमें कॉर्नफ्लोर है तो ये चिपक जाएगा आपस में, तो इसलिए थोड़ा सा हटा हटा के आप स्पेस डाल डाल के इसको डाल दीजिए कढ़ाई में। और मीडियम जो फ्लेम है उसी पे हमें इसको पकाना है, ना फ्लेम को आप लो करें ना मीडियम करें, हाई करें सॉरी। तो इस तरह से हमें मीडियम फ्लेम पर ही इसको अच्छे से पकाना है और आप देखेंगे कि एकदम से फूल जाएगा और बहुत ही अच्छा बनता है ये, बच्चों को भी बहुत पसंद आने वाला है, बहुत ही क्रिस्पी लगता है। इसको आप ऐसे भी जो है स्नैक्स के जैसे खा सकते हैं। हल्का सा चीनी का मात्रा बढ़ा दीजिए डो बनाते समय और फिर आप उसको इस तरह से भी खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा बनता है। तो इस तरह से आपको चलाते हुए इसको जो है पका लेना है ताकि ये नीचे चिपके नहीं। वैसे नॉन स्टिक जो हमारा कढ़ाई है तो उसमें जल्दी ये चिपकता नहीं है। तो फिर आप देख सकते हैं कि ये जो है इसका कलर धीरे-धीरे चेंज होता जा रहा है और आप चाहें तो इसको इस कलर पे भी निकाल सकते हैं। मुझे थोड़ा सा और इसको डार्क कलर करना है जिससे कि ये देखने में और ज़्यादा सुंदर लगे और अंदर तक ये जो है पक जाए। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसका। तो अब हम इसको निकाल लेंगे, है ना, बहुत आसान बनाने का तरीका। और फ्रेंड्स एक बार आप इसको बनाएंगे ना तो बार-बार आपका मन करेगा कि यही मिठाई, आप जब भी आपके को मिठाई खाने का मन होगा तो आप यही मिठाई बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए अब दूसरे बैच का भी इसी तरह से हम डाल देंगे और इसको भी हमें मीडियम फ्लेम पर ही पका लेना है इस तरह से चलाते हुए, ताकि ये एक दूसरे में चिपके नहीं। आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा मैंने इसमें ज़्यादा डाल दिया था तो ये चिपक गया, लेकिन इससे डरने की बात नहीं है, धीरे-धीरे ये छूट जाता है। ये देख सकते हैं आप सारा ये भी पक चुका है, तो इसको भी हम निकाल लेंगे। और अब आती है बारी इसको चाशनी में डालने की। तो आप गरम-गरम भी चाशनी में निकालते हुए और डाल सकते हैं। मैं वीडियो बनाने के चक्कर में जो है बाद में इसको डाल रही हूँ। तो चाशनी को आप हल्का गुनगुना कर लें, फिर ही इसमें आप डालें, तो एकदम ठंडा चाशनी में बिल्कुल भी ना डालें।
तो और ना ही ज़्यादा हॉट चाशनी होना चाहिए। तो बस इसको डाल के और बस दो मिनट के लिए आपको केवल छोड़ना है, उससे ज़्यादा बिल्कुल ना छोड़ें, नहीं तो फिर ये सौगी हो जाएगा। और केवल आप दो से तीन मिनट छोड़ेंगे ना तो बहुत अच्छे से अंदर तक इसका उसी में जो है चाशनी का चला जाता है और एकदम रस भरी ये बन जाते हैं। तो आप देख सकते हैं दो मिनट हो चुका है और मैं इसको एक स्टेनर में निकाल लूँगी, जिससे कि इसका जो एक्स्ट्रा चाशनी है वो निकल जाए और इसमें एक्स्ट्रा चाशनी बिल्कुल भी ना रहे। तो ये देखिए इस तरह से हमें निकाल लेना है और इसी तरह दूसरे बैच का भी डाल के हमें जितना भी हमारे पास है उस तरह से हम बस दो मिनट के लिए ही रखना है फ्रेंड्स, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी आप ना रखें। बार बार मैं बता रही हूँ ताकि आपका जो मिठाई है वो ख़राब ना हो, नहीं तो आप बोलेंगे कि इन्होंने बताया नहीं, हमारा मिठाई ख़राब हो गया। और ये देखिए कितना ही क्रिस्पी बन के रेडी हुआ है। मैं आपको तोड़ के भी इसको दिखाऊंगी कि अंदर तक ये एकदम से रस से भर चुका है। ऊपर से आप तोड़ने से ही देख सकते हैं कि कितना क्रिस्पी है और अंदर में एकदम जालीदार बन चुका है और एकदम जो है जूस अंदर तक इसका चाशनी भर चुका है, बहुत ही जूसी बन के रेडी हुआ है। तो अब इसको मार्केट लुक देने के लिए यहाँ पे मैं थोड़े से चांदी के वर्क लगा रही हूँ। आपको ऊपर से जो भी ड्राई फ्रूट डालना हो आप डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप इस होली पे ज़रूर इस रेसिपी को बना के ट्राई करें। आपको मेरी मेहनत, मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नए रेसिपी के साथ किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए thank you for watching my video. जय माता दी।